नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defence Update पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि भविष्य में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और साथ में जो अनमैन्ड सिस्टम है उसका काफ़ी ज़्यादा बड़े स्केल के ऊपर इस्तेमाल किया जाएगा। चाहे आप उसमें नॉर्मल लाइफ को ले लीजिए या फिर मिलिट्री लाइफ को ले लीजिए। तो मिलिट्री में भी जो ड्रोन्स है उनका भविष्य में काफ़ी ज़्यादा बड़े स्केल के ऊपर इस्तेमाल किया जाएगा। और यही कारण है कि आज की तारीख में जो देश फाइटर जेट को बनाने में कैपेबल नहीं है तो वे भी ड्रोन्स के ऊपर काम कर रहे हैं ताकि भविष्य में ताकि उनकी कैपेबिलिटीज़ के साथ में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। साथ में अगर आप भारत की बात करते हैं तो हमारा जो ड्रोन प्रोग्राम है वो अभी अंडर डेवलपमेंट है और हमारे जो सारे ड्रोन है वे 2024 से लेकर के 25 के बीच में तैयार होंगे। उससे पहले हमारे रुस्तम 2, इसके अलावा जो आर्चर जैसे ड्रोन हैं यही इंडियन आर्मी की कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाने का काम करेंगे। तो यहाँ पर अपडेट किया गया है कि जो हमारा आर्चर ड्रोन है जो कि हमारे रुस्तम 1 के ऊपर बेस्ड है, जिसमें मॉडिफिकेशन करके उसके ऊपर वेपन्स को इंटीग्रेट किया गया है, तो इस ड्रोन की जो सारी टेस्टिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है और अब इसका जो मास प्रोडक्शन है वो शुरू किया जा चुका है। तो अगर आप इस ड्रोन के वेपन्स की बात करते हैं तो सबसे पहले तो इसके ऊपर जो हेलिना मिसाइल है उसको इंटीग्रेट किया जाएगा, जिसके 2015 से लेकर के 16 के बीच में कुछ ट्रायल्स भी किए गए थे और इस मिसाइल को इसके ऊपर इंटीग्रेट भी कर दिया गया था। तो ये एक थर्ड जनरेशन की एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है जो कि 7 से लेकर के 9 किलोमीटर की रेंज के साथ में आती है। इसके बाद हमारे पास इसका एक एडवांस वेरिएंट जिसे हम सब संत के नाम से जानते हैं तो वो भी मौजूद है। तो ये एक फोर्थ जनरेशन की एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है जिसको हेलीकॉप्टर और साथ में ड्रोन के ऊपर इंटीग्रेट किया जा सकता है। तो ये भी एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है और 15 से लेकर के 20 किलोमीटर की रेंज के साथ में आती है। तो इसके बाद हमारे पास जो रुस्तम 2 या फिर जिसे हम सब तपस ड्रोन के नाम से जानते हैं तो वो भी अपने ट्रायल्स और साथ में टेस्टिंग को कंप्लीट कर चुका है और वो ड्रोन भी अब अपने मास प्रोडक्शन के लिए रेडी है। तो हो सकता है कि हमारी जो एमओडी यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है वे उसके मास प्रोडक्शन का काम हमारी एचएएल कंपनी को सौंपे। तो इन दोनों ड्रोन के लिए भारत ने एक जो की टेक्नोलॉजी यानी कि सैटकॉम टेक्नोलॉजी उसको हासिल कर लिया है। तो इस सैटकॉम कम्युनिकेशन सिस्टम की मदद से हमारे जो ड्रोन है उनको हम हज़ारों किलोमीटर दूर से भी ऑपरेट कर सकते हैं, जिससे कि जो हमारे क्रू होते हैं जो कि ग्राउंड स्टेशन से इन ड्रोन को ऑपरेट कर रहे होते हैं तो उनकी जान को भी खतरा नहीं होता है। और इसके अलावा भारत के जो माया और साथ में एकलव्य ड्रोन होंगे तो उनकी जो सैटकॉम रेंज है वो आप सबको 1000 से लेकर के 5000 किलोमीटर के आसपास देखने को मिल जाएगी, जिससे कि आप चाहे तो उनको एक दूसरे कॉन्टिनेंट से भी यहाँ पर ऑपरेट कर सकते हैं, जिससे कि भारत की जो सैटकॉम कैपेबिलिटीज़ है उनमें काफ़ी ज़्यादा बड़ा इजाफा होने वाला है। तो रुस्तम 1 के ऊपर बेस्ड इस आर्चर ड्रोन का जैसे ही मास प्रोडक्शन शुरू हुआ है तो हो सकता है कि भारतीय सेनाएं ऐसे 100 से ज़्यादा ड्रोन को एक्वायर करे, क्योंकि सबसे पहले तो इस ड्रोन की जो कैपेबिलिटीज़ है उसको आप टी बी टू ड्रोन के साथ कंपेयर कर सकते हैं। कई मामलों में इसकी जो परफॉर्मेंस है वो आप सबको टर्किश टी बी टू ड्रोन से बेहतर मिल जाएगी। इसके बाद इसकी जो कॉस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम होगी, क्योंकि इसमें स्वदेशी कंपोनेंट्स की जो मात्रा है वो आप सबको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर इसको मास प्रोडक्शन के ऊपर प्रोड्यूस किया जाता है तो इससे और इसकी जो कॉस्ट है वो कम होगी, जिससे कि भारतीय सेनाएं इसे भविष्य में काफ़ी ज़्यादा बड़े नंबर के ऊपर ऑपरेट कर सकेगी। तो रुस्तम वन, रुस्तम टू, तपस और साथ में जो आर्चर जैसे ये जो ड्रोन है ये भारत के लिए जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है उसमें एक मजबूत बेस का काम करने वाले हैं, जिससे कि हम भविष्य में ओरा और साथ में हमारे जो हेल यूएवीस है उनको भी बना सकेंगे। और हम यूके के साथ जॉइंट वेंचर में पहले से ही एकलव्य और साथ में माया ड्रोन के ऊपर भी काम कर रहे हैं, जिससे कि हमारी जो ड्रोन कैपेबिलिटीज़ है उसमें गजब का इजाफा होगा। साथ ही साथ हमारी जो ये निर्भरता है ये भी दूसरे देशों से बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों इस सब के ऊपर आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अब आप मुझे इंस्टा और साथ में ट्विटर के ऊपर भी जा करके फॉलो कर सकते हैं, दोनों की जो आईडी है वो आप सबको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बाकी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना।